पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्परल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गिर्पे पत्थनों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा बोल दिया कबिर बेस कार्ब स्कॉर्ट थ्री का भारतिय शेयत्र घुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेटनेंट सिंग की पिट्रूल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलं से गिरे पत्थर और चट्टा और फिर अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंग की आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी, मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी जहां एक घुशकाथिया होता है, वहां और भी होते हैं ये बक्त, विपोर्वी मेक यूँ वारप्रल, तुम कहा हो, मैं अपनी टीम को धून लोगा और फिर हम इन बेदूदा लोगों को वापस घर भेज़ देंगे अब और भुस पैट लिए, ये यहां क्या करें ये वक्त, दिपोर्वी मेंग यूँ स्थेट लोगो गजसके सेड़ कि एक एकने सेहला चांग आ एकने संवके लिग एकने गर्.. हैसल पड़िचर के भी आफब आफ़िदकी करते हैं कि अजय हैं आफ़िंग हैं आफ़िवें आफ़िजें कि अपड़िवें अभी। आपड़न इपड़िदें मैंने जितना सोचा था हालात उससे कहीं ज्यादा बुरे हैं, तो हो एक और का है, ये कोई आम बॉर्डर पे ठोल तो नहीं तुम कायरो ने मेरे आदमियों को भाँ छिपा रखा है यू धिंक यू विल लास्ट लॉगर दान यू फ्रेंब्स कायरो तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते यू प्रेंग रखाई पारा यू प्रुम हमें भाँ प्रीटिम्वेश्ट लॉभर रखा बुम एक बुमाई बुम हमेरे विल खान यूओवर यू झाल झाल